Hello friends, welcome to Bhumika's kitchen. आज मैं बाहर जैसी ragda pattice बनाने जा रही हूँ। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ragda pattice के लिए मैंने सफ़ेद मटर छः घंटे भिगो के रख दिए हैं। अब हम इसे बॉईल करने के लिए रख देंगे। बॉईल करने के लिए हम उसमें थोड़ा नमक डालेंगे और दो पिंच बेकिंग सोडा डालेंगे। मैंने एक कटोरी मटर लिए थे। बॉईल करने में मैं तीन कटोरी पानी डाल दूंगी। ये अप्रोक्सीमेटली तीन कटोरी पानी है। हमें तीन विसल हाई फ्लेम पे और दो विसल लो फ्लेम पे बजानी है। हमारे मटर अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अब हम एक लोई में तेल डालेंगे। ये मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाले हैं। अब हम इसमें दो पिंच हींग पाउडर डालेंगे, दो तेजपत्ता डालेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच मिर्च पाउडर डाल के फिर दो टमाटर की मैंने पेस्ट करके रखी है वो डाल देंगे। तेल में मिर्च डालने से मिर्च का कलर और टेस्ट दोनों अच्छे आते हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। आप देख सकते हो इसमें धीरे धीरे तेल बाहर निकल गया है। अब हम इसमें बॉईल किए हुए मटर डाल देंगे। इसमें हम और एक कटोरी पानी डाल देंगे।
अब हम इसे पाँच मिनट कवर करके रख देंगे। गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे। हमारा रगड़ा तैयार हो गया है। अब हम patties तैयार कर देंगे। अब हम patties बनाएंगे। इसके लिए हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो पिंच हल्दी पाउडर डालेंगे। ये हम इसमें दो चम्मच चने का लोट, बेसन का लोट डालेंगे। फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। पोटैटो मैंने पहले से ही बॉईल करके मैश करके रखे हैं। बेसन के लोट से बाइंडिंग अच्छा आता है। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसकी patties बनाएंगे। एक डिश में मैंने थोड़ा कॉर्नफ्लोर लिया है। अब हम इसकी patties बनाएंगे। इसके ऊपर मैंने कॉर्नफ्लोर लगा दिया है। एक साइड मैंने तवा भी प्री हीट के लिए रख दिया है। इस पे हम patties रखते जाएंगे। इस पे हम थोड़ा तेल डालेंगे। आप घी में भी बना सकते हो।
अब हम इसे पलट के दूसरी साइड भी चेक कर देते हैं। अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और सारी patties एक डिश में निकाल देंगे। सारी patties तैयार हो गई है। इसका कलर भी बहुत बढ़िया आया है। अब हम इसे सर्विंग के लिए तैयार कर देते हैं। patties के ऊपर हम रगड़ा डाल देंगे। इसके ऊपर हम लहसुन की चटनी डालेंगे, खजूर की चटनी डालेंगे, बारीक कटी हुई प्याज और फिर बारीक सेव डालेंगे, थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे। आप देख सकते हो बाहर जैसी ही तैयार हो गई है हमारी ragda pattice. खजूर की चटनी और लहसुन की चटनी मैंने पहले ही यूट्यूब पे डाल दी है।